नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV और मैं हूं आपके साथ वक्ता। खबरों की खबर में आपका स्वागत है। खबरों की खबर में आज बात होगी निर्भया कांड टू की। जी, आप सोच रहे होंगे कि ये निर्भया कांड टू कैसे है। पहला केस तो दिल्ली का था, तो आपको बता रहे हैं कि ये निर्भया कांड हुआ है Rajasthan में, Rajasthan के Alwar में। वही Rajasthan जहां Congress की सरकार है, अशोक गहलोत सीएम है और पूरी Congress पार्टी उन पर मेहरबान है। पहले ये पूरी घटना आपको बता देते हैं, उसके बाद कुछ और बिंदुओं पर भी बात करेंगे जो इसी केस से जुड़ा हुआ है। मंगलवार की रात आठ बजे थे Alwar के शिवाजी पार्क थाना क्षेत्र स्थित तिजारा फाटक पुलिया पर एक नाबालिग बच्ची सड़क पर पड़ी थी, वो भी खून से लथपथ। उसके प्राइवेट पार्ट से भी ब्लीडिंग हो रही थी, पूरी सड़क पर खून फैला हुआ था। उसे इसी अवस्था में पुलिस ने बरामद किया। पुलिस बच्ची को जिला अस्पताल ले गई, लेकिन वहां डॉक्टर्स ने जरूरी उपचार करके उसे रेफर कर दिया जयपुर के के लोन अस्पताल, क्योंकि वे इस केस को संभालने में सक्षम नहीं थे। अब इसकी गंभीरता इसी से समझ लीजिए कि ये घटना कितनी कष्टकारी थी। पुलिस उसे जयपुर ले गई, वहां मेडिकल हुआ और जो बात सामने आई वो हिंदुस्तान को झकझोर देने वाली थी। उस बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म हुआ था, उसके प्राइवेट पार्ट्स पर नुकीले वस्तु से वार किया गया था। डॉक्टर्स ने इलाज शुरू किया और पुलिस ने इसकी जांच। पहले बात करते हैं इलाज की। इस मूकबधिर 16 साल की बच्ची के साथ कितनी क्रूरता की गई है, आप इसी से समझिए कि आरोपियों ने इसके प्राइवेट पार्ट पर नुकीली चीज से वार किया। आप इसी से समझिए कि आरोपियों ने इसके प्राइवेट पार्ट पर नुकीली चीज से वार किया, जिससे प्राइवेट पार्ट जख्मी हो गया। ऐसे में बच्ची के पेट में छेद करके ऑपरेशन करना पड़ा। सात डॉक्टर्स की टीम ने बच्ची का इलाज किया। जयपुर के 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 लोन अस्पताल के अधीक्षक ने मीडिया को बताया कि बच्ची के अंदरूनी हिस्से में काफी गहरे घाव हैं, उसका रेक्टम अपनी जगह से खिसक गया है। उसे जब अस्पताल लाया गया तो काफी ब्लीडिंग हो रही थी। उसके प्राइवेट पार्ट में शार्प कट था। बच्ची के पेट में छेद करके अलग से रास्ता बनाया गया है, जिससे मल को बाहर निकाला जा सके। इसे प्लास्टिक सर्जन की मदद से रिपेयर किया जा रहा है। सात डॉक्टर्स की टीम ने उसका ऑपरेशन किया। तकरीबन तीन घंटे तक ऑपरेशन चला, पर ईश्वर की कृपा और डॉक्टर्स के अनवरत प्रयास की बदौलत ऑपरेशन सफल रहा। बच्ची अभी खतरे से बाहर है, जिंदा है, पर आईसीयू में भर्ती है। लेकिन उसे दो से तीन दिन तक डॉक्टर्स के ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा, लेकिन अभी कुछ भी बताने में वो सक्षम नहीं है।
जब भी वो दर्द से तड़पती है तो कभी माँ तो कभी पापा ही उसके मुंह से निकलता है। इससे ज़्यादा ना तो वो बोल पा रही है और ना ही वो समझ पा रही है। जिसने भी इस घटना को देखा सिहर उठा, उसकी रूह तक कांप गई और हर कोई यही सोच रहा है कि वो हैवान आखिर है कौन जिन्होंने अपराध नहीं बल्कि जघन्य अपराध किया है। एक तो बच्ची, ऊपर से मंद बुद्धि, इससे भी बड़ी बात कि मूक बधिर, उम्र महज 16 साल, दुष्कर्म और ये दरिंदगी। अब बात करते हैं पुलिस की जांच की। छानबीन में पुलिस को पता चला कि ये 16 साल की बच्ची मालाखेड़ा थाना क्षेत्र के एक गांव की रहने वाली है, जिसके माता-पिता मजदूर हैं। पीड़िता मंदबुद्धि भी है। बच्ची के साथ दुष्कर्म किया गया, उसके साथ हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गईं। उसके बाद उसे तिजारा फाटक पुलिया पर घायल अवस्था में पटक कर आरोपी फरार हो गए। इस पूरे मामले में एसपी तेजस्विनी गौतम ने एसआईटी टीम का गठन किया है, जिससे जल्द से जल्द केस की कड़ी को सुलझाया जा सके। आरोपियों का पता लगाने के लिए और तलाशने के लिए पुलिस की जांच टीमों का भी गठन किया गया है। सीसीटीवी फुटेज भी खंगाले गए हैं। इस मामले में रेंज आईजी भी Alwar पहुंचे और पूरी जानकारी ली। लेकिन शर्मनाक और Rajasthan पुलिस की नाकामी को उजागर करती खबर यह है कि 24 घंटे बीत जाने के बाद भी आरोपियों को गिरफ्तार नहीं किया जा सका है। न तो उनके बारे में कोई जानकारी जुटाई जा सकी है। एसपी तेजस्विनी गौतम का कहना है कि पीड़िता कुछ भी बता पाने में असमर्थ है और टीमों का गठन करके कड़ी से कड़ी जोड़कर आरोपियों की तलाश की जा रही है। Rajasthan के सारे अखबार, टेलीविजन और सोशल मीडिया इस घटना को पहले पेज और प्राइम टाइम में जगह दे रहे हैं। दैनिक भास्कर ने ऐसी हेडलाइन दी है कि आप भी कहेंगे कि सच है। दैनिक भास्कर ने 5 तस्वीरों के साथ लिखा कि समाज गूंगा बहरा हो गया है। वहीं लगभग सभी अखबारों में यही खबर सुर्खियों में थी। इतना होने के बाद भी Rajasthan की गहलोत सरकार और Rajasthan पुलिस शर्मिंदगी की जगह अपनी पीठ थपथपा रही है। Alwar पुलिस ने एक ट्वीट किया और लिखा कि पुलिस तेज गति से सारे काम कर रही है, जिसके परिणाम स्वरूप बच्ची बच पाई। ये बात सही है कि पुलिस ने जल्द ही अस्पताल ले गई और समय का बचना बच्ची के बचने का एक मुख्य फैक्टर है। लेकिन यहाँ सवाल ये भी है कि पुलिस का दूसरा काम भी है कि जल्द से जल्द आरोपियों को पकड़ा जाए, लेकिन यहाँ पुलिस और उसकी रणनीति नाकाम साबित हो रही है। तो वहीं गहलोत सरकार ने पीड़िता के परिवार को 3.5 लाख रुपए की सहायता राशि दी है। अब ये घटना धीरे-धीरे सियासी रंग ले रही है। एक तरफ BJP प्रतिनिधिमंडल Congress महासचिव Priyanka Gandhi से मिलने पहुंचा, लेकिन उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और Priyanka Gandhi से उनकी मुलाकात नहीं हो पाई। BJP के कई नेता Congress, गहलोत सरकार और राहुल Priyanka Gandhi पर निशाना साध रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ पूरी Congress चुप्पी साधे हुए है।
Gehlot सरकार की तरफ से कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है और वहीं पुरानी रटा रटाया बयान दिया जा रहा है कि ऐसे मामलों पर राजनीति नहीं करनी चाहिए और BJP राजनीति कर रही है। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि क्या यूपी के Hathras और Unnao मामले पर Congress क्या कर रही थी? Hathras घटना के बाद तो Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi समेत पूरा Congress Hathras जाने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रहा था। पूरी Congress Hathras के पीड़िता के लिए 50 लाख से 1 करोड़ रुपए देने की मांग कर रही थी। पीड़िता के परिजनों को नौकरी देने की मांग की जा रही थी, लेकिन यहाँ पीड़िता के परिजनों को सिर्फ साढ़े तीन लाख रुपए। क्या अब Congress को सांप सूंघ गया है? अब बोलने से परहेज क्यों? साथ ही सवाल ये भी कि क्या Congress पार्टी इस पर कुछ बोलेगी? साथ ही ये सवाल भी कि क्या Congress पार्टी इस पर कुछ बोलेगी? क्या Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi कुछ बोलेंगे? क्या Priyanka Gandhi Alwar भी जाएंगी? तो जवाब है कि अभी नहीं, क्योंकि वहां चुनाव नहीं है। और सच्चाई ये है कि जहां चुनाव होते हैं और जहां Congress की सरकार नहीं है, वहीं की बेटियों की चिंता Priyanka Gandhi को होती है। जहां Congress की सरकार है, जिस राज्य में चुनाव नहीं है, वहां की बेटियों को भला क्यों पूछा जाए। यूपी में चुनाव है और Congress ने Unnao रेप पीड़िता की मां को टिकट दिया है। पीड़िता की मां को प्रत्याशी बनाया गया है। इस घटना के दोषी थे BJP विधायक कुलदीप सिंह सेंगर, जिन्हें कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। Unnao पीड़िता की मां को तो प्रियंका वाड्रा ने टिकट दे दिया, लेकिन Hathras की पीड़िता के परिजनों के लिए क्यों नहीं? वहीं अब सवाल यह है कि Alwar की पीड़िता के लिए क्या सुविधा दी जाएगी? क्या महज साढ़े तीन लाख रुपए Unnao पीड़िता की मां के लिए टिकट, क्या सिर्फ इसीलिए कि इस मामले में BJP विधायक दोषी हैं? Priyanka Gandhi एक तरफ तो यूपी में कहती हैं कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, लेकिन वहीं Congress पंजाब में लड़कियों की मुंह बंद करती है। पंजाब पुलिस महिलाओं पर लाठीचार्ज करती है। वहीं Rajasthan में रेप पीड़िता से कोई Congress नेता मिलने भी नहीं जाता है। मतलब साफ है कि Congress को ना तो बेटियों से मतलब है, ना ही रेप पीड़िता से। इसके बहाने सत्ता प्राप्त करना उद्देश्य है। दूसरे पर दोष देने वाली Congress और उसके नेता ऐसे संवेदनशील मामलों को भी वोट की तराजू पर तौलते हैं, फिर फैसला लेते हैं कि क्या करना है। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।